नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं news today YouTube channel पे। तो आज की इस रिपोर्ट में सबसे पहले आप सब पार्ट थ्री के result के बारे में जानने वाले हैं, उसके बाद part-2 प्रायोगिक परीक्षा यानी कि प्रैक्टिकल परीक्षा के ऊपर आप जानने वाले हैं और result के ऊपर जो है बातें जानने वाले हैं। तो सबसे पहले पार्ट थ्री की result की हम बात करते हैं, फिर हम part-2 के result की ओर जो है चलेंगे और अब प्रैक्टिकल परीक्षा के जो है news के ऊपर चलेंगे। तो सबसे पहले हेडलाइन में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दूसरी बीबी में दाखिला लेने वालों को जो है मिलेगा पार्ट थर्ड का स्पेशल result. तो कल के रिपोर्ट में जैसा कि छपा था प्रभात खबर में कि बहुत सारे बच्चे जो है गुहार लगा रहे हैं यूनिवर्सिटी से कि जल्द से जल्द result को जारी कर दे, क्योंकि वो लोग जो है दूसरे कॉलेज में दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले चुके हैं प्रोविजनल के तौर पे, लेकिन उनसे result जो है पार्ट थ्री का बार बार मांगा जा रहा है, लेकिन result यहाँ पे जारी नहीं किया गया है। तो किस प्रकार से वो result अपना दे पाएंगे अपने जो है संबंधित कॉलेज जिसमें भी उन्होंने अपना नामांकन कराया है, और वहाँ पर कहा जा रहा है कि अगर वो result नहीं देते तो उनकी नामांकन जो है रद्द कर दी जाएगी। तो कल जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक छात्रा जो थी बिहार यूनिवर्सिटी की थी, उन्होंने जो है दिल्ली के किसी कॉलेज में जो है अपना एडमिशन लॉ के लिए कराया था और पार्ट थ्री के result ना होने के कारण उस कॉलेज से जो है लगातार दबाव बन रहा था, कहा जाता है result आप अपना जो है पार्ट थ्री का दे। तो उसी के लिए यहाँ पे जो है यूनिवर्सिटी ने कुछ एक नई चीज़ और नई पहल जारी की है। तो यहाँ पे हम खबर को पढ़ते हैं। दूसरी बीबी में दाखिला लेने वाले छात्रों के लिए जो है बिहार बीबी जल्द result देगा। ऐसे छात्र सत्ताईस जनवरी से result के लिए जो आवेदन कर सकते हैं। इसकी जानकारी जो है परीक्षा नियंत्रक प्रोफेसर मनोज कुमार ने दी है। प्रभात खबर ने इक्कीस जनवरी को जो है अंक में पार्ट थर्ड के result के फेर में जो है दूसरी बीबी में दाखिला लेने वाले छात्रों के एडमिशन फंसने का खबर जो है छापा था, जैसा कि मैंने कल भी ये रिपोर्ट बनाया था। इसके बाद गुरुवार को जो है कई छात्र परीक्षा नियंत्रक से मिले। परीक्षा नियंत्रक ने छात्रों को कहा कि वह आवेदन करें, result के लिए जो है वो कोशिश करेंगे। स्पेशल result के लिए जो है छात्रों को चार सौ रुपये बीबी में जमा करने होंगे। छात्रों ने परीक्षा नियंत्रक से इकतीस जनवरी तक के जो result देने की मांग की है। तो ये एक नई चीज़ जो है यूनिवर्सिटी की तरफ से की गई है, जिसमें कि कहा गया है जिनको भी पार्ट थ्री का result जल्दी चाहिए वो चार सौ रुपये जो है जमा करके अपना result जल्द से जल्द प्राप्त कर सकते हैं और उनको जो है result दे दिया जाएगा, एक ओरिजिनल मार्कशीट दे दिया जिसके आधार पर वो किसी और यूनिवर्सिटी या किसी और कॉलेज में जा करके अपनी एडमिशन ले सकते हैं पार्ट थ्री के बाद। तो आप अपने नीचे जो है राय ज़रूर कमेंट करिएगा कि आपको ये पहल कैसी लग रही है यूनिवर्सिटी की। तो चलिए ज़रा हम जान लेते हैं part-2 प्रायोगिक परीक्षा के ऊपर जो है क्या डिसीजंस हुए हैं अभी तक के। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि सर प्रैक्टिकल पेपर कब लिया जाएगा part-2 का, हमारा थ्योरी पेपर अब खत्म होने वाला है। तो इसी के ऊपर जो है ये एक रिपोर्ट आज जो है प्रभात खबर में छपी है। part-2 प्रायोगिक परीक्षा पर असमंजस बोर्ड लेगा फैसला। अभी तक के जो असमंजस बना हुआ है, चलिए इस खबर को ज़रा विस्तार से पढ़ लेते हैं। बी आर ए बिहार विश्वविद्यालय के स्नातक part-2 के छात्रों की प्रायोगिक परीक्षा होगी या नहीं, इसके ऊपर जो है फैसला फिलहाल नहीं हो सका है। छात्रों में इसको लेकर के जो असमंजस है, इन छात्रों का जो है थ्योरी पेपर अगले सप्ताह सात दिन के अंदर जो है खत्म हो जाएगा। बीबी प्रशासन प्रायोगिक परीक्षा पर जो है परीक्षा बोर्ड की बैठक में निर्णय लेगी।
और इन छात्रों का जो है थ्योरी पेपर जो है तकरीबन 28 जनवरी तक जो है चलेगा। और जैसा कि हम आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण के कारण जो स्नातक पार्ट थ्री की प्रायोगिक परीक्षा नहीं ली गई थी और यहाँ पे उनका जीएस का भी परीक्षा नहीं हुआ था, तो थ्योरी की जो है परीक्षा खत्म होने के बाद उनकी जो है कॉपी जाँच होनी शुरू हो गई थी और प्रायोगिक परीक्षा और जीएस की परीक्षाएँ नहीं ली गई थी, बस इतना बताया गया था। इसके बाद यहाँ पे जैसा कि बताया जा रहा है, परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर मनोज कुमार ने गुरुवार को कहा है कि स्नातक पार्ट टू के छात्रों की जो है प्रायोगिक परीक्षा पर जो है परीक्षा बोर्ड की बैठक में निर्णय होगा। एक फरवरी से इंटर परीक्षा व साथ ही साथ मैट्रिक परीक्षा भी है और दोनों परीक्षा की जो है सेंटर कॉलेज में बनाए गए हैं। इसको ध्यान में रखते हुए जो स्नातक पार्ट टू की प्रायोगिक परीक्षा तय होगी। परीक्षा नियंत्रक ने कहा कि इसके बाद जो है कॉलेज को दिशा निर्देश भेजा जाएगा। बीबी पार्ट टू की जो है परीक्षा का रिजल्ट फरवरी में जारी करने की जो है तैयारी में है। यहाँ पे एक चीज़ कहा है कि रिजल्ट को पार्ट टू की जो है फरवरी में जारी करने की तैयारी में है। अगर प्रायोगिक परीक्षा नहीं होती, अगर प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन फरवरी में नहीं होती है, तो फिर पार्ट टू का रिजल्ट फरवरी में आने का संभावना बिल्कुल नहीं है। यह परीक्षा जो है पिछले साल होनी थी, लेकिन जो है कोरोना संकट के कारण जो है इसको जो है देर से लिया जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे पिछले साल की जो है पार्ट वन की परीक्षा भी अभी होनी बाकी है। तो ये सारी अभी जो है लंबित परीक्षाएं हैं जो कि यूनिवर्सिटी में होनी बाकी है। पहले तो अभी पार्ट टू की परीक्षाएं चल रही है जो कि उनतीस तारीख तीस तारीख को खत्म हो जाएगी, तीस जनवरी तक खत्म हो जाएगी। उसके बाद जैसा कि इस रिपोर्ट में कहा जा रहा है कि फरवरी में रिजल्ट निकालने की तैयारी में है यूनिवर्सिटी और साथ ही साथ उसके बाद पार्ट टू की परीक्षा भी लेने की तैयारी में है यूनिवर्सिटी, लेकिन तैयारी अभी तक की अधूरी है और ये तैयारी कब तक की पूरी हो पाएगी ये देखना रहेगा हम सभी को। और पार्ट टू की रिजल्ट क्या फरवरी में निकल पाएगी या नहीं निकल पाएगी ये भी देखना रहेगा, क्योंकि पार्ट टू की रिजल्ट इतनी जल्दी आ जाएगी, यानी कि कॉपी जो है बहुत जल्दी ही चेक हो जाएगी। आपको क्या लगता है नहीं लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। फिर मिलते हैं हम आप सभी से अगली वीडियो में। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें सब्सक्राइब भी करें। फिर मिलते हैं हम आप सभी से अगली वीडियो में। धन्यवाद।